बहत्तर हजार से छियानवे हजार रुपए पर मंथ गोलगप्पे बेचकर कमा लेता है। मैंने पूछा, अरे बाबा ये बताओ, आप इतनी धूप में गर्मी में ये काम करते हैं, आपके बच्चे क्या करते हैं? तो उसने बड़े प्यार से मुझे बताया कि जो बड़ी वाली बेटी है वो एमबीए कर रही है, उससे छोटा बेटा है वो यूपीएससी की तैयारी कर रहा है, और सबसे छोटा जो बेटा है, अनपढ़ व्यक्ति तो अपनी ईगो को साइड में रखते हुए कोई ना कोई काम धंधा जरूर कर लेता है। मेरे स्कूल के बाहर में बिट्टू टिक्की वाले जो हैं वो वहां पर रेडी पर टिक्की लगाया करते थे। आज बिट्टू टिक्की वाला बिट्टू टिक्की इंडिया के नाम से पूरे वर्ल्ड में फेमस है।
This video is powered by Metas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel, modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes and steel interior. Franchisee showroom, pan India.
नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आज जिस विषय पर बात मैं करने वाला हूं ना, वो शायद आपको इस बात पर सोचने पर मजबूर कर देगा कि क्या ऐसा भी हो सकता है। आपने एक बहुत फेमस डायलॉग सुना होगा, कोई धंधा छोटा नहीं होता और धंधे से बड़ा कोई धर्म नहीं होता। ये बिल्कुल ठीक बात है। हम लोग कई बार किसी बिजनेस को देखकर ना, उसके आकार को देखकर, उसके फॉर्मेट को देखकर उसकी इनकम का अंदाज़ा नहीं लगा पाते हैं और हम ये मान लेते हैं तो छोटा मोटा बिजनेस है। मैंने बहुत सारे लोगों को ऐसा देखा है कि वो बिजनेस करते हैं जिसका स्टाइल एंड स्टैंडर्ड बिल्कुल डिफरेंट है, लेकिन इनकम के रूप में वो इतने पैसे भी नहीं कमा पाते जितना एक एम्प्लॉय एज अ सैलरी कमा लेता है। एक इंपॉर्टेंट बात मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं। मैं आपसे पूछता हूं कि बेरोजगार कौन है? ये एक बहुत बड़ी समस्या है कि बेरोजगार अनपढ़ व्यक्ति हैं या पढ़े लिखे। ज़्यादातर ये देखा गया है कि ज़्यादा पढ़े लिखे लोग ही बेरोजगार होते हैं। अनपढ़ व्यक्ति तो अपनी ईगो को साइड में रखते हुए कोई ना कोई काम धंधा जरूर कर लेता है जिससे वो अपने घर परिवार को पाल सकता है। लेकिन वास्तविकता में बेरोजगारी की परिभाषा क्या है? जिसने काम करने के अवसर को नहीं पहचाना वो व्यक्ति बेरोजगार है, चाहे आप पढ़े लिखे हैं या अनपढ़ हैं। अगर आप काम करने के अवसर को नहीं पहचानते हैं, काम करने के अवसर पर कार्य नहीं करते हैं, तो ये कहा जा सकता है कि आप बेरोजगार हैं और भविष्य में भी बेरोजगार रहेंगे जब तक आप उस अवसर को पहचान ना लें। एक एग्जाम्पल के रूप में मैं आपको बताता हूँ। मैं इंडिया गेट पर अपनी फैमिली के साथ एक पिकनिक ट्रिप पर गया हुआ था। वहाँ पर मैंने देखा एक चाय वाला एक छोटी सी बकेट में चाय लेकर बेच रहा है। आप कहते हैं ना कि जब किसी गरीब आदमी को आप देखते हैं ना तो आपको लगता है कि यार यार इसकी कैसे हेल्प कर सकते हैं। तो चाय मैं पीता नहीं हूँ, लेकिन वो कह रहा है कि बाबूजी चाय ले लीजिए। मैंने कहा चाय मैं पीता नहीं हूँ। कह रहा बाबूजी ले लीजिए, कुछ मेरा काम हो जाएगा। तो मैंने देखा तीन चार बच्चे वहाँ पर खेल रहे थे गरीब से, तो उन्होंने कहा अंकल चाय हमें पिला दो। तो मैंने चार चाय उन चार बच्चों को पिलवा दी। बीस रुपये की एक चाय थी, अस्सी रुपये मैंने उसे दिए और बीस रुपये टिप भी दे दिया। मैंने कहा सौ रुपये रख ले यार, चल तेरे काम आएंगे। फिर बातों ही बातों में, क्योंकि देखिए मैं एक बिजनेस ओनर हूँ, तो मेरे को कई बार लगता है कि कहाँ पर बिजनेस में कौन कौन व्यक्ति कैसे व्यापार कर रहा है, इसको समझना चाहिए। मैंने उस व्यक्ति से पूछा, अरे भैया ये बताओ कि आप ये घूम घूम कर इतनी गर्मी में, सर्दी में, बारिश के समय पर आप चाय बेचते हैं, तो मेरे आपके प्रति ना मेरे मन में बड़ी दया है, आप मुझे बताओ आप कितना काम करते हैं। तो उस व्यक्ति ने कहा कि सर मैं बीस रुपये की चाय बेचता हूँ।
मैंने कहा ऑन एवरेज कितनी चाय पर डे आप सेल कर देते हैं? उसने कहा 100 से 150 कप्स चाय पर डे मैं बेच देता हूं। यहां जैसे ही मैंने आंकड़ा सुना ना, तो मेरा जो ध्यान था उसके बिजनेस की तरफ आकर्षित हुआ। मैंने पूछा डेढ़ सौ से सौ से डेढ़ सौ चाय, तो उसने कहा हाँ, 20 रुपए की चाय के हिसाब से 100 चाय 2000, मतलब 150 चाय तक 2000 से 3000 रुपए की चाय वो पर डे बेच देता है। जबकि कई बार बहुत सारे लोग अपने बिजनेस में ना इतना टर्नओवर पर डे नहीं कर पाते हैं जिन्होंने एस्टेब्लिशमेंट ठीक किया हुआ है। तो यहाँ पर मैंने पूछा आपकी चाय की कॉस्ट क्या आती है? कि अरे साहब कप वगैरह मिला के दूध पत्ती चीनी और अपनी मेहनत लगा के 5 रुपए की हमारी कॉस्ट आती है। तो देखो 100 से 150 कप चाय जो वो बेचता है एक दिन में, उसकी कॉस्ट है 500 से 750 रुपए। इसका मतलब नेट इनकम पर डे 2000 से 3000 और खर्चा 500 से 750, तो 1500 से 2250 पर डे वो इनकम कमा लेता है। अगर मंथली इनकम कैलकुलेट करें तो 45,000 रुपए से लेकर 67,500 रुपये पर मंथ कमा लेता है। एक अच्छी जॉब में क्लर्क की जो जॉब करता है ना, वो भी इतने पैसे नहीं कमा पाता है। मैंने पूछा कि 30 के 30 दिन काम करते हो? कह रहे साहब मेरा छोटा सा काम धंधा, अगर हम छुट्टी करेंगे तो काम कैसे होगा, हमारे लिए तो काम ही धर्म है। तो कहते हैं ना कि कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता। अब यहाँ पर ना लोग कंट्रोवर्शियल मैसेज लिखना शुरू कर देंगे, सर आप एक बिजनेस कोच हैं, कहाँ हमें सजेस्ट कर रहे हैं चाय का काम कर लो, चाय का ठेला लगा लो। नहीं, आप मेरी बात को समझिए कि बेरोजगारी की प्रॉब्लम वहां है जहां लोग काम के अवसर को नहीं पहचानते। अब कैसे लोगों ने इस काम के अवसर को पहचाना, ये बात मैं अभी आपको बताने वाला हूं। एक और एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूं। मैं सीपी में अपनी फैमिली के साथ गया था, तो वहां स्ट्रीट फूड का बड़ा फैशन है। तो एक लड़का, यंगस्टर बिल्कुल, वहां पर गोलगप्पे बेच रहा था। बहुत सारी लेडीज वहां गोलगप्पे खा रही थी, लाइन लगा के लोग खड़े हुए थे। बच्चों ने कहा डैडी मुझे भी गोलगप्पे खाने हैं। मैंने कहा खा लो, कोई बात नहीं। मैंने पूछा भैया कितने रुपए प्लेट है? उसने कहा 20 रुपए प्लेट। 20 रुपए में 5 गोलगप्पे, मतलब 4 रुपए का एक गोलगप्पा। मैंने पूछा भैया कितनी प्लेट सेल कर लेते हो? कहता 150 से 200 प्लेट बेच देता हूं सर रोज। इसका मतलब वो व्यक्ति 20 रुपए के हिसाब से 3000 से 4000 रुपए पर डे सेल कर देता है, जहां पर उसकी कोई ऑपरेटिंग कॉस्ट नहीं है, कोई एक्स्ट्रा ओवरहेड नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, स्टाफ सैलरी नहीं है, और इनकम जो वो कमाता है उस पर इनकम टैक्स भी नहीं है, वो इनकम टैक्स भी नहीं भरता है। मैंने कहा कॉस्ट कितनी आती है यार गोलगप्पे की? उसने कहा सर 1 रुपए का एक पड़ता है, मतलब 4 गोलगप्पे 4 रुपए के पड़ते हैं, इंक्लूडिंग पानी जो वो अपने घर पर बनाता है। इसका मतलब सौ से दो, डेढ़ सौ से दो सौ प्लेट जो वो बेचता है उसकी कॉस्ट उसको आती है 600 से 800 रुपए, और सेल, सेल कितनी है? 3000 से 4000, मतलब नेट इनकम पर डे 2400 से 3200 रुपए। मंथली कैलकुलेशन की जाए तो 72,000 से 96,000 रुपए पर मंथ ये व्यक्ति स्ट्रीट फूड के बिजनेस में गोलगप्पे बेचकर कमा लेता है। और कई बार हम देखा है कि बहुत सारे लोग जो गाड़ियों से ट्रैवल कर रहे हैं, लेकिन उनकी सैलरी पूछेंगे तो किसी की 35,000 है, किसी की 40,000 है, किसी की 50,000 है, किसी की 60,000 है, लेकिन उसके पीछे इतना बड़ा ऑपरेटिंग कॉस्ट है उनका, उनके इतने बड़े पर्सनल एक्सपेंसेस हैं जिसकी वजह से कुछ बच ही नहीं पाता है।
एक गोलगप्पे वाले को देखा मैंने, काफ़ी ओल्ड एज था, तो मेरे मन में दया आई, मैंने पूछा अरे बाबा ये बताओ आप इतनी धूप में गर्मी में ये काम करते हैं, आपके बच्चे क्या करते हैं? तो उसने बड़े प्यार से मुझे बताया कि अरे बाबू जी हमारे तो अपनी ज़िंदगी जैसे काटनी थी काट ली, जो बड़ी वाली बेटी है वो एमबीए कर रही है, उससे छोटा बेटा है वो यूपीएससी की तैयारी कर रहा है, और सबसे छोटा जो बेटा है वो बैंक में क्लर्क लगा हुआ है। लेकिन जो बैंक में क्लर्क लगा है वो भी आज मुझसे कम पैसे कमाता है। तो फ्रेंड्स इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि धंधा छोटा है या बड़ा, इस बात से फर्क पड़ता है आप कितने धर्म के साथ उसको निभाते हैं। और बात जिन लोगों ने इस बिजनेस के बारे में सोचा है ना, मैं उनको ये सजेस्ट नहीं कर रहा कि आप ऐसा बिजनेस कर लो, लेकिन अगर आप किसी भी बिजनेस के सिस्टम को समझते हैं तो चाहे वो गोलगप्पे का हो, चाय का हो, पान का हो, कुछ भी, कोई भी स्ट्रीट फूड का बिजनेस हो, अगर आप एक बिजनेस माइंडसेट के व्यक्ति हैं तो आप आसानी से उसको स्केल अप कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों ने इसी बिजनेस के सिस्टम को देखा, उन्हें बिजनेस का मॉडल पसंद आया, उनके पास एक विजन था, उनके पास एक आगे बढ़ने की चाहत थी और उन्होंने इस बिजनेस को सिस्टमेटिक तरीके से डेवलप करके एक्सपेंशन की ओर काम करने शुरू किया, तो उन्होंने करोड़ों रुपए की कम्पनी बनाकर खड़ी कर दी। हमारे देश में बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, चायोस भी चाय ही बेचता है, लेकिन उन्होंने चाय बेचने के बिजनेस के सिस्टम को समझा, धीरे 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 सिस्टम डेवलप किया, स्केल अप किया और फ्रेंचाइजी मॉडल पर काम करना शुरू कर दिया। केएफसी, कर्नल सैंडर्स जिन्होंने काम शुरू किया था अपनी चिकन की रेसिपी घर घर जाकर बेचने की, उन्होंने भी इस बिजनेस के सिस्टम को समझा और एक्सपेंशन करना शुरू कर दिया। चाय एंड सुट्टा बार, ये भी एक बहुत बड़ा फेमस ब्रांड है। हल्दीराम जो स्ट्रीट फूड से संबंधित बहुत सारी चीज़ें आज भी सेल करता है, बहुत छोटे पैमाने पर आपने देखा होगा वाजीवा प्योर जो चाप वगैरह आप लेते हैं, वेज फूड लेते हैं, वो सारे स्ट्रीट फूड जो होता है। छोले भटूरे, सीताराम दीवानचंद बहुत बड़ा ब्रांड बन चुका है, लेकिन उन्होंने स्केल अप नहीं किया। बिजनेस में बड़ा प्रॉफिट होने के बाद भी बिजनेस के सिस्टम को डेवलप करके एक्सपेंशन नहीं किया, है ना। ऐसे ही बीटीडब्ल्यू, मैं आपको एक रियल स्टोरी बता रहा हूं। मैं Sainik Vihar government boys senior secondary school में पढ़ता था और मेरे स्कूल के बाहर में बिट्टू टिक्की वाले जो हैं वो वहां पर रेडी पर टिक्की लगाया करते थे। जिस समय सारे टिक्की वाले आठ से दस रुपए की टिक्की देते थे, उस समय वो बीस रुपए की टिक्की देते थे, लेकिन टिक्की का साइज, उसकी क्वालिटी, उसके जो इंग्रेडिएंट्स वो डालते हैं वो बिल्कुल डिफरेंट थे, जिसकी वजह से धीरे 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 टिक्की का व्यापार उनका बढ़ता चला गया और उन्होंने गवर्नमेंट स्कूल के हर स्कूल के बाहर टिक्की लगाना शुरू कर दिया। और एक दिन ऐसे बिजनेस में लोग मिले जिन्होंने उनके बिजनेस को स्केल अप करने में हेल्प की। आज बिट्टू टिक्की वाला बिट्टू टिक्की इंडिया के नाम से पूरे वर्ल्ड में फेमस है। दो सौ से ज़्यादा एमबीए क्वालिफाइड एम्प्लॉइज उसके यहाँ काम करते हैं जो बिजनेस के मैनेजमेंट को देखते हैं। तो फ्रेंड्स, मैकडी भी इसका एक प्रेजेंट एग्जाम्पल है। उन्होंने घर में बर्गर बनाया, उसके बाद उसका उसकी रेसिपी, मैं इस मॉडल पर नहीं जा रहा हूँ, मैंने ये मॉडल मैंने पिछले video में एक्सप्लेन किया हुआ है। तो मैं जो बात आपको कहने जा रहा हूँ कि अगर आप किसी भी बिजनेस को छोटा समझते हैं ना, तो वो बिजनेस छोटा नहीं होता। अगर आप पूरे धर्म और ईमान के साथ उस बिजनेस में सिस्टम को डेवलप करने पर काम करते हैं तो कुछ ही समय में आप अपने बिजनेस को एक ब्रांड लेवल पर एक्सपेंशन की ओर ले जा सकते हैं। एमबीए चाय वाला भी इसका प्रत्यक्ष उदाहरण है। ज़रूरत है किसी भी बिजनेस के मॉडल को समझने की, समझने के बाद नए सिस्टम एंड मेथड को इंप्लीमेंट करने की और एक्सपेंशन के माध्यम से पूरे विश्व में अपने बिजनेस को एक गहरी पहचान देने की।
यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर पूछें। कोई भी इंफॉर्मेटिव video मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।